Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस सेशन में हम 7 फरवरी के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। daily current affairs की पीडीएफ आप Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट कलेक्ट कर सकते हैं। आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में देश के पहले डिजिटल नेशनल म्यूजियम की स्थापना की जाएगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा। देश के पहले डिजिटल नेशनल म्यूजियम की स्थापना भारत के तेलंगाना राज्य में की जाने वाली है। देखिए, डिजिटल नेशनल म्यूजियम में जितने भी इंस्क्रिप्शन है प्राचीनकालीन, उनको डिजिटली सेव किया जाएगा। उनका ये संग्रहालय है, उनके लिए ये म्यूजियम है। हाल ही में सेंट्रल संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने तेलंगाना राज्य में स्थित सलारगंज संग्रहालय में देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय मतलब डिजिटल नेशनल म्यूजियम की आधारशिला रखी। वैसे इस संग्रहालय की स्थापना भारत में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा की जाएगी, भारत के तेलंगाना राज्य में। विशेषता क्या है इस म्यूजियम की? तो इस म्यूजियम में अलग-अलग लैंग्वेजेस के 1 लाख से अधिक शिलालेखों को सेव किया जाएगा डिजिटली माध्यम में, ताकि उन सभी शिलालेखों को डिजिटली सेव किया जा सके, उनका संरक्षण किया जा सके और युगों युगों तक उनका अध्ययन करके पता लगाया जा सके कि प्राचीन समय में लोगों का आवास कैसा था, लोग कैसा जीवन यापन करते थे। तो ऑल ओवर भारत की संस्कृति का पता चलेगा इन शिलालेखों से। अब इन्हें डिजिटली फॉर्म में संरक्षित किया जाएगा भारत के पहले डिजिटल नेशनल म्यूजियम में। कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो इसकी स्थापना भारत के तेलंगाना राज्य में की जा रही है। यहाँ पर आपको एंशिएंट इंस्क्रिप्शन के डिजिटलाइजेशन से संबंधित एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट पता होना चाहिए कि भारत की union finance minister Nirmala Sitharaman ने लास्ट ईयर 2023 में 1 लाख एंशिएंट इंस्क्रिप्शन के डिजिटलाइजेशन के साथ ही भारत श्री की स्थापना की भी घोषणा की थी। इंटरेस्टिंग फैक्ट है, इसे भी याद रखिएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूं फ्रेंड्स। आप सभी के लिए Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर हमारे जीएस फाउंडेशन का आरंभ 2.0 बैच शुरू होने वाला है। स्पेशली ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये बैच बहुत ही बेनिफिट करने वाला है, क्योंकि स्पेशली जो फोकस इस बैच में हमारा होने वाला है वो आंसर राइटिंग पर रहेगा। आप सभी जानते हैं सेंट्रल में यूपीएससी या स्टेट में जो पीसीएस की एग्जाम है वहां पर आंसर राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो पूरे बैच को आंसर राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ही डिजाइन किया गया है। कुछ एडिशनल सब्जेक्ट भी एड ऑन किए गए हैं यहाँ पर, जैसे foreign affairs, Indian society, disaster management, ये आपके लिए एडिशनल सब्जेक्ट है जो कि आपको पहले आरंभ बैच में नहीं मिले थे और इस आरंभ 2.0 में आपके लिए यहाँ पर ऐड किए गए हैं।
आप पूरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इंडिविजुअली किसी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं तो आप उसमें भी इजीली इनरोल कर सकते हैं रूट एप्लीकेशन पर जाकर। वहां पर इंडियन पॉलिटी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। अगर आप इंडियन पॉलिटी को डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ईजिली आप प्ले स्टोर से रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर इंडियन पॉलिटी का लाइव बैच आप सभी के लिए अवेलेबल है, जहां पर पूरे बैच में आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली है और लाइव क्लासेस बाद में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल होगी। क्लास नोट्स भी दूंगा मैं आपको, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज जितने भी टॉपिक हम पढ़ेंगे उसके टेस्ट भी आपको वहीं पर एप्लीकेशन में अवेलेबल हो जाएंगे, जिनको आप इजीली लगाकर अपना परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। I hope update अच्छा लगा होगा। बिना देर किए रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से और आप किसी भी सब्जेक्ट में इनरोल कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय तक रहने वाले अंतरिक्ष यात्री कौन हैं? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। ये अंतरिक्ष यात्री हैं रूस के ओलेग कोनोनेको। आंसर ए यहां पर करेक्ट हो जाएगा। रूसी अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेको अंतरिक्ष में सबसे ज्यादा समय तक रहने वाले अंतरिक्ष यात्री बन गए। कितने दिन रहे? तो इन्होंने देखिए स्पेस में 878 दिन अपने पूरे किए हैं। वैसे 5 जून तक ये स्पेस में रहने वाले हैं और 5 जून को इनके 1000 दिन पूरे हो जाएंगे अंतरिक्ष में। लेकिन अभी तक सर्वाधिक अंतरिक्ष में रहने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। 878 दिन इन्होंने अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक पूरे किए हैं। इनके पहले अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय तक रहने का रिकॉर्ड भी रूस के ही अंतरिक्ष यात्री के नाम था, जिनका नाम है गेनेडी पडलका। गेनेडी पडलका रूस में 878 दिन 11 घंटे और 29 मिनट तक अंतरिक्ष में इन्होंने बिताए थे। अब ओलेग कोनोनेको, जो कि रशिया के ही अंतरिक्ष यात्री हैं, इन्होंने स्पेस में 878 दिन पूरे किए हैं और पिछले रिकॉर्ड को तोड़ते हुए अब ये अपनी जर्नी को आगे बढ़ा रहे हैं। 5 जून तक ये जब तक अंतरिक्ष में रहेंगे, स्पेस में रहने के इनके 1000 दिन पूरे हो जाएंगे। तो याद रखिएगा, रूस के ओलेग कोनोनेको ने अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय तक रहने का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। ओके, इसके बाद आइए, फर्स्ट बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की जा रही है? तो देखिए यहाँ पर यह समझिए कि बिम्स्टेक के जितने भी सदस्य देश हैं उनके मध्य में खेलों से संबंधित इस चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है। इस बार 2024 में ये इसका पहला ही संस्करण है जो कि भारत की राजधानी नई दिल्ली में आयोजित हो रहा है। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने फर्स्ट बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप का हाल ही में इनॉग्रेशन किया। नई दिल्ली में इसका इनॉग्रेशन किया गया 6 फरवरी को और 9 फरवरी 2024 तक इसका आयोजन किया जाएगा।
ये चैंपियनशिप ऐसे खिलाड़ियों के लिए है, ऐसे एथलीट के लिए है जो कि 20 वर्ष से कम हैं। तैराकी, वाटर पोलो ऐसे अलग अलग कंपटीशन, अलग अलग इवेंट आयोजित किए जाएंगे फर्स्ट बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप में। आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो आयोजन भारत की राजधानी नई दिल्ली में 6 से लेकर 9 फरवरी तक किया जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए बिम्स्टेक को समझना चाहिए। इसे कहा जाता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. आपको नाम से समझ में आ जाएगा, बंगाल की खाड़ी के इर्द गिर्द जो देश स्थित है उनके मध्य का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है बिम्स्टेक, जिसकी स्थापना 1997 में की गई थी। बांग्लादेश के ढाका में इसका हेडक्वार्टर है और सात सदस्य देश है वर्तमान में बिम्स्टेक में, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। इन सभी देशों के मध्य में आर्थिक सहयोग स्थापित करने के उद्देश्य से 1997 में बिम्स्टेक की स्थापना की गई थी। अब 2024 में बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन पहली बार भारत की राजधानी नई दिल्ली में किया जा रहा है। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुई? देखिए, पहले हम ये समझेंगे कि ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स एक्चुअल में है क्या, किस चीज के लिए रैंक देता है। तो पूरे वर्ल्ड में जो लीडर हैं, जो सबसे अच्छी लीडरशिप क्वालिटी वाले लीडर हैं, उनको इस इंडेक्स में जगह दी जाती है। उनकी लीडरशिप के आधार पर इस इंडेक्स में सभी लीडरों को, सीईओ को इस इंडेक्स में जगह दी जाती है। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक दी गई, तो ये भारत के मुकेश अंबानी हैं जो कि रिलायंस के मालिक हैं। देखिए, इस इंडेक्स को जारी करती है एक संस्था जिसका नाम है ब्रांड फाइनेंस। ब्रांड फाइनेंस के द्वारा जारी किए गए ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 में रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक, अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक मुकेश अंबानी को ऑल ओवर ग्लोबली दूसरे स्थान पर लीडरशिप के मामले में इस इंडेक्स में रखा गया है। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इंडियन है, तो आपको याद रखना चाहिए कि ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 में पूरे वर्ल्ड में ऑल ओवर दूसरे स्थान पर किस इंडियन को रखा गया, तो यह है मुकेश अंबानी जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक हैं, अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय सेना का वाइस चीफ किसे नियुक्त किया गया? तो इंडियन आर्मी के वाइस चीफ के रूप में लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को नियुक्त किया गया। आंसर डी हो जाएगा। उपेंद्र द्विवेदी के पहले इंडियन आर्मी में वाइस चीफ के पद पर सुचिंद्र कुमार थे। अब सुचिंद्र कुमार को उत्तरी कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया और 15 फरवरी को उप प्रमुख के रूप में अब शपथ लेने वाले हैं इंडियन आर्मी में उपेंद्र द्विवेदी। तो लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को इंडियन आर्मी के वाइस चीफ के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया। यहाँ पर इंडियन आर्मी की बात करें तो ये इंडियन आर्म्स फोर्स का सबसे बड़ा ऑर्गन है, सबसे बड़ा अंग है, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1895 में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में general Manoj Pande Indian army के अध्यक्ष या चीफ के पद पर हैं।
देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के लिए हमारे करंट अफेयर की ईयरली ई बुक शंखनाद आपके लिए अवेलेबल है। पूरे फरवरी तक अपडेटेड ये बुक आपको मिलने वाली है, जहां पर बजट 2024 भी इंक्लूड है। अयोध्या के राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से संबंधित जो क्वेश्चन है वो भी यहां पर इंक्लूड किए गए हैं। तो आप अगर हार्ड कॉपी ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर जाकर आप बुक को ऑर्डर कर लीजिए, डायरेक्ट बुक आपके घर आ जाएगी। और अगर आप ई बुक ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको रूट एप्लीकेशन पर और इसके अलावा Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर Yearly Current Affairs शंखनाद की ई बुक भी अवेलेबल है। आप इजीली दोनों सोर्सेज से जाकर बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं और ई बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके बाद यूपीआई सेवा स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा है? यूपीआई सेवा को स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश बना है फ्रांस। आंसर सी हो जाएगा। हाल ही में यूरोपीय देश फ्रांस ने एफिल टावर पर देखिए यूपीआई सेवा की शुरुआत की है। मतलब अब एफिल टावर पर जो यहाँ पर एफिल टावर देखने आते हैं वो ऑनलाइन टिकट खरीदकर एफिल टावर को देख सकते हैं। और ये जो ऑनलाइन टिकट की सुविधा दी गई है ये यूपीआई के माध्यम से दी गई है, जिससे बहुत ही इजीली कोई भी कस्टमर जो कि एफिल टावर घूमने आया है, कोई भी पर्यटक इजीली यूपीआई के माध्यम से टिकट खरीद सकता है, ताकि उसे अपनी जर्नी में आसानी हो, परेशानी से मुक्त हो सके, बार बार भीड़ में लगने का टेंशन खत्म। तो इस तरह से यूपीआई पेमेंट को स्वीकार किया है यूरोप के देश फ्रांस ने। अभी पर्टिकुलर इसे एक सिंगल प्लेस पर शुरू किया गया है यूपीआई पेमेंट को, फ्रांस के एफिल टावर पर शुरू किया गया है। तो इस तरह से फ्रांस यूपीआई सेवा को स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया है। यहाँ पर यूपीआई के बारे में आप सभी जानते हैं, इंडिया में नॉर्मली काफ़ी यूज होता है। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम और भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा यूपीआई जो कि एक ऑनलाइन भुगतान प्रणाली है, इसे शुरू किया गया था 2016 में। पहले भी भूटान, मलेशिया, सिंगापुर, यूएई जैसे देश यूपीआई प्रणाली को अपना चुके हैं। और अब यूरोप का देश फ्रांस यूरोप का पहला ऐसा देश बना जिसने यूपीआई पेमेंट को स्वीकार किया है। Next question, FIFA world cup 2026 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? काफी सेशंस पहले हमने इसको डिस्कस किया था, क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन संयुक्त रूप से अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में किया जाएगा। आंसर डी हो जाएगा। ये अभी सुर्खियों में इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि फीफा के द्वारा हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप 2026 के शेड्यूल को जारी किया गया। इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो पहली शुरुआत होगी फीफा वर्ल्ड कप 2026 की, वो 11 जून 2026 को मैक्सिको सिटी के एजटेका स्टेडियम से की जाएगी। और जो फाइनल खेला जाएगा फीफा वर्ल्ड कप का, वो न्यूयॉर्क न्यू जर्सी स्टेडियम में 19 जुलाई 2026 को खेला जाएगा। 2026 में फीफा वर्ल्ड कप में टोटल 48 टीमें पार्टिसिपेट करेगी और संयुक्त रूप से इस पूरे टूर्नामेंट का आयोजन अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में संयुक्त रूप से किया जाएगा।
यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत 1930 में की गई थी। एक अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है फुटबॉल का। 1930 में शुरुआत की गई थी और पहली बार इसके विनर रही थी अर्जेंटीना की फुटबॉल टीम। लास्ट टाइम 2022 में फीफा वर्ल्ड कप कतर में आयोजित किया गया था, जो कि अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर जीता था। फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन फीफा नाम की संस्था करवाती है। वर्ल्ड की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल संस्था है। इसकी स्थापना 21 मई 1904 को की गई थी। स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में इसका हेडक्वार्टर है और जियानी इन्फेंटिनो फीफा के अध्यक्ष के पद पर हैं वर्तमान में। फीफा से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन, सारे फैक्ट यहाँ पर मैंने आपको बता दिए। हमारा क्वेश्चन 2026 के फीफा वर्ल्ड कप से था कि इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो मैक्सिको, कनाडा और यूएसए में संयुक्त रूप से फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन किया जाने वाला है। इसके बाद आगे चलिए, हाल ही में मां कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर की आधारशिला रखी गई। मां कामाख्या मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? देखिए, पहले हमें यह पता होना चाहिए कि मां कामाख्या का मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है। तो याद रखिएगा, ये भारत के असम राज्य में स्थित भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है कामाख्या देवी मंदिर। किस पहाड़ी पर है क्वेश्चन ये पूछा गया, तो ये असम राज्य में नीलांचल पहाड़ी पर स्थित है। आंसर भी करेक्ट हो जाएगा। सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि हाल ही में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने PM development initiative for north east region योजना के तहत मां कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर की आधारशिला रखी है। कामाख्या मंदिर असम के गुवाहाटी में नीलांचल पहाड़ी पर स्थित है और इक्यावन शक्तिपीठों में सबसे पुराना शक्तिपीठ माना जाता है। नॉर्मली तंत्र विद्या का केंद्र माना जाता है। इस मंदिर का पुनर्निर्माण कोच राजवंश के राजा चिलरई ने पाँच सौ पैंसठ ईस्वी पूर्व में किया था। कामाख्या देवी मंदिर असम राज्य में नागर शैली और सारसेनिक शैली दोनों का मिश्रित रूप देखने को मिलता है। दोनों के मिश्रित रूप के तहत बनाया गया है। असम राज्य में कामाख्या देवी मंदिर नीलांचल पहाड़ियों पर स्थित है, जहां पर भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर की हाल ही में आधारशिला रखी। इसी मंदिर पर अंबुबाची का मेला भी आयोजित किया जाता है। भारत के बहुत ही प्रसिद्ध मेलों में गिना जाता है अंबुबाची का मेला। यह भी कहाँ आयोजित किया जाता है? कामाख्या देवी मंदिर पर, भारत के असम राज्य में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड विधेयक पेश किया? Important question. Uniform civil code को हाल ही में उत्तराखंड राज्य सरकार की विधानसभा में पेश किया गया। उत्तराखंड सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल को राज्य की विधानसभा में हाल ही में पेश किया। पास हो जाने के बाद उत्तराखंड राज्य आजादी के बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा।
इस यूनिफॉर्म सिविल कोड में जो मुख्य प्रोविजन किए गए हैं, स्पेशली महिलाओं के अधिकारों को लेकर किए गए, महिला अधिकारों पर केंद्रित है यूनिफॉर्म सिविल कोड उत्तराखंड राज्य का। इसमें बहुविवाह पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल से बढ़ाए जाने का भी प्रावधान है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल को हाल ही में उत्तराखंड सरकार के द्वारा उत्तराखंड विधानसभा में हाल ही में रखा गया। ओके, इसके बाद आज के Current Affairs का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। Oil and natural gas corporation के सी सर्वाइवल सेंटर का इनोग्रेशन कहाँ किया गया? पहले हम बात करेंगे सी सर्वाइवल सेंटर की कि ये सेंटर क्या है। तो देखिए यहाँ पर समुद्री रेस्क्यू ऑपरेशंस की ट्रेनिंग दी जाएगी पर्टिकुलर कुछ ऑर्गेनाइजेशंस को, लोगों को, ताकि समुद्री घटनाओं के दौरान जो सुरक्षा जोखिम होते हैं उन्हें कम किया जा सके और सुरक्षा को बढ़ावा दिया जा सके। हाल ही में सी सर्वाइवल सेंटर जो कि ओएनजीसी का है, इसका इनोग्रेशन भारत के गोवा राज्य में किया गया। भारत के गोवा में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने 6 फरवरी को इस सी सर्वाइवल सेंटर का इनोग्रेशन किया है। उद्देश्य मैं आपको बता ही चुका हूं कि उद्देश्य क्या है, तो आपको यहां पर यह याद रखना चाहिए कि ये ओएनजीसी का है सी सर्वाइवल सेंटर और इनोग्रेशन भारत के गोवा राज्य में किया गया। क्लियर? तो यहां पर देखिए हमने 7 फरवरी के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए फैक्ट शीट में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आज के सेशन में हम अगस्त मंथ के सभी वन लाइनर को आगे लेकर चलते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। पहला देखिए, बिहार में गेंडों के संरक्षण के लिए राइनो टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। 7 अगस्त 2023 को ट्रेकोमा को खत्म करने के लिए डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता प्राप्त अठारहवां देश इराक बना है। 7 अगस्त 2023 को भारत की अदिति स्वामी जो कि तीरंदाज खिलाड़ी है, ये भारत की सबसे कम उम्र की ऐसी तीरंदाज बनी है जो कि वर्ल्ड चैंपियन है। एस परमेश को भारतीय तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। आगे 9 अगस्त 2023 को वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में इंडिया पहले स्थान पर रहा। 9 अगस्त 2023 को पौधे खाने वाले डायनासोर के जीवाश्म की नई प्रजाति जैसलमेर राजस्थान में खोजी गई। 10 अगस्त 2023 को जम्मू कश्मीर राज्य के राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट और मुश्क बुधजी चावल को जीआई टैग दिया गया। और 11 अगस्त 2023 को एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का इनोग्रेशन जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में किया गया। अगस्त मंथ से ये सभी वन लाइनर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो Current Affairs हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, छियासठवें ग्रेमी अवार्ड 2024 में best global music album category में भारतीय एल्बम दिस मोमेंट ने ग्रेमी अवार्ड अपने नाम किया।
अदिति गोपीचंद जो कि भारतीय तीरंदाज है, इन्हें विश्व तीरंदाजी द्वारा world archery breakthrough archer of 2023 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चर्चित अंतरिक्ष रोबोट व्योम मित्र इसरो के गगनयान मिशन से संबंधित है। एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2024 का आयोजन महाराष्ट्र राज्य में किया जा रहा है। न्यायाधीश रितु बाहरी उत्तराखंड राज्य की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त की गई। भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 के दूसरे संस्करण का आयोजन भारत के गोवा राज्य में किया जाएगा। इसके बाद आइए, हाल ही में तेलंगाना के सीताम्मा लोड़ी में मध्य पाषाण कालीन शैल चित्रों की खोज की गई। हाल ही में कर्नाटक राज्य में मेढक की नई प्रजाति की खोज की गई, जिसे स्फेरोथेका वर्षाभू नाम दिया गया। सुबिगा पेंटिंग का संबंध भारत के मणिपुर राज्य से है। और लास्ट देखिए, हाल ही में अफ्रीकी देश नामीबिया के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर हेज जी गिगोप का निधन हो गया। ये सभी करंट अफेयर लास्ट डे के सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब आज के लिए आप सभी के लिए question of the day current affair से ही है। अगर आप हमारे चैनल पर सभी वीडियोस देखते हैं करंट अफेयर के, तो आप इजीली इसका आंसर दे पाएंगे। क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नोबेल शांति पुरस्कार विजेता नरगिस मोहम्मदी किस देश से संबंधित है? कमेंट में जरूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे आपसे नेक्स्ट डे के सेशन में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।